So hello everyone and welcome to this video. So this is our first video of this series और इस सीरीज में हम कंप्लीट करने वाले अपना English section for CUET UG। देखो जैसे CUET UG के जो टोटल सब्जेक्ट्स होते हैं, टोटल सब्जेक्ट्स आपके 61 सब्जेक्ट्स आते हैं, उसमें जो 33 आपके जो सब्जेक्ट्स होते हैं, जो 33 आपके सब्जेक्ट्स हो गए वो होते हैं आपके लैंग्वेज सब्जेक्ट्स। उसमें जो, जो आपका फर्स्ट सेक्शन आता है उसमें आपका एक सब्जेक्ट होता है जिस जो होता है हमारा English. और ये जो English जो सब्जेक्ट है ये इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है कि जैसे यूनिवर्सिटी लाइक Delhi University में जो, जो अगर को आप कोई भी कोर्स परस्यू करना चाहते हो तो वहाँ पर आपके लिए जो English जो सब्जेक्ट है वो कंपलसरी होता है, मींस इसका आपको एग्जाम देना होता है इन CUET UG examination. ऐसी काफ़ी यूनिवर्सिटी ऐसी आती है जहां पर आपको जो English का जो ये सेक्शन है, English का जो ये आपका सब्जेक्ट है ये मैंडेटरी होता है। तो यहाँ पर अगर आप एक अच्छा खासा स्कोर कर लेते हो तो आपका जो ओवरऑल जो स्कोर है वो भी इंक्रीज हो जाता है और आप किसी भी कॉलेज की जो कट ऑफ है उसको क्लियर कर सकते हो और आप जो कोर्स परस्यू करना चाहते हो वो ईजिली परस्यू कर सकते हो। इस वीडियो के मीन्स इस पूरी सीरीज में हम जो English का जो सेक्शन है इसमें जो English Grammar का जो पोर्शन है वो इस सीरीज में कंप्लीट करने वाले। अगर हम एक बार सिलेबस को चेकआउट करें तो इसमें हमारे पास सबसे पहले आ जाते हैं रीडिंग कॉम्प्रीहेंशन, फिर हमारी verbal ability, rearranging the parts, choosing the correct word, synonyms, antonyms and vocabulary. ये हमारे कुछ पोर्शन आता है, मींस बेसिकली सिलेबस आता है फॉर English सेक्शन। इसमें हम करने वाले अपना English Grammar वाला पोर्शन, मींस जो रूल्स होते हैं nouns, pronouns, verb, adverb, adjective, question tag, tenses और हमारी जितनी भी part of speech, narration, direct and indirect speech, जो सारा हमारा Grammar का पोर्शन होता है वो हम इस सीरीज में बिल्कुल अच्छे से point to point with rules with concept हर एक चीज, हर एक चीज बिल्कुल अच्छे से समझने वाले हैं, ताकि आप मतलब कि एक बार पूरा Grammar का अगर जो सारे रूल्स हैं, जो कंसेप्ट है वो अगर आप समझ जाओगे तो आपके लिए जो रीडिंग कॉम्प्रीहेंशन है उनको पढ़ना और समझना वो भी इजी हो जाएगा। साथ साथ जो रीअरेंजिंग द पार्ट्स होते हैं और चूजिंग द करेक्ट वर्ड होता है, मींस एरर्स फाइंड करने वाला चीजें होती है, क्वेश्चंस होते हैं, उनको भी आप इजीली अटेम्प्ट कर लोगे। बाकी अगर आप किसी और एग्जाम की भी तैयारी कर रहे हो लाइक CUET PG हो गया या फिर आपके एसएससी लाइक के एग्जाम हो गए, कॉम्पिटिटिव एग्जाम हो, हो गए जहां पर आपका English वाला सेक्शन आता है, ये जो सीरीज है ये उसके लिए भी बहुत ज़्यादा आपके लिए हेल्पफुल होने वाली है। बाकी हम CUET UG का एक बेस लेके इस तरीके से मैं आपको यहाँ पर सारी चीज़ें पढ़ाऊंगा। और मैं आपको एक और चीज़ बता देता हूँ, आज हम मतलब कि ये बेसिकली एक हमारी एक इंट्रोडक्शन वीडियो रहेगी और मैं इसमें सिंगल जो चैप्टर फर्स्ट आता है आपका Part of Speech वो आपको कराने वाला हूँ। और मैं आपको एक और चीज़ बता देता हूँ, इसमें मैंने जो सिलेबस रखा है वो एक रिलेवेंट सिलेबस रखा है, साथ साथ मैंने plus one plus two level का मतलब क्लास नहीं, नहीं plus one plus two level means जितना भी आपका CUET UG level का या Competition लेवल का जो सिलेबस आता है उससे थोड़ा सा लेवल अप करके मैं आपको पढ़ाऊंगा, ताकि आप अगर इस सीरीज को 2 से 3 साल बाद भी देखो या अगर अभी करंटली भी देख रहे हो, लेटेस्ट में भी देख रहे हो, तो जो आपके क्वेश्चन एग्जामिनेशन में आने वाले हैं उससे अपर लेवल का आप मतलब कि थोड़ा पढ़ के जाओ, तो कि ताकि अगर कोई क्वेश्चन मतलब कि थोड़ा एक्स्ट्रा लेवल का भी आ गया, जैसे अभी CUET UG जो एग्जामिनेशन है वो भी नया ही है, अभी उसका जो हार्डनेस, हार्ड का जो लेवल है मतलब हार्डनेस लेवल है वो भी इंक्रीज ही किया जा रहा है एक, मतलब कि फॉर्मेट सेट करने के लिए। तो अगर आपके क्वेश्चन थोड़े हार्ड लेवल के भी आ गए तो भी आप उनको क्या कर पाओगे, ईजिली अटेम्प्ट कर पाओगे। और 3 से चार, चार साल बाद भी ये जो सीरीज है ये रिलेवेंट रहेगी CUET UG examination के लिए, आप इसको मतलब भी अच्छे से यूज यूज़ कर सकते हो। चलो अब हम स्टार्ट करते हैं। जैसे मैंने आपको सिलेबस बता दिया और मैंने जो सीरीज़ का जो मेन फॉर्मेट है, जो मेन मेन चीज़ है वो आपको बता दी, बाकी जो भी इंपॉर्टेंट चीज़ है वो मैं वीडियो के बीच में आपको बताता रहूँगा। चलो हम शुरू करते हैं। आज हम स्टार्ट करते हैं अपना चैप्टर फर्स्ट, जो बहुत बेसिक सा चैप्टर है, जिसमें मतलब कि ज़्यादा कुछ पढ़ने का नहीं है, बस चीज़ें समझने की है। वैसे जहाँ पर आपको चीज़ें समझनी है वो आपको मैं बताऊंगा, ये समझनी है, जो नोट डाउन करनी है वो नोट डाउन करने के लिए होगी, और जो सिर्फ मतलब ऐसे एक बार देखनी है, एक बार सुननी है, वो मैं आपको बता दूंगा कि ये चीज़ आपको सिर्फ सुननी है। देखो क्योंकि सारी चीज़ें आपको याद करने के लिए होती है और सारी चीज़ें ऐसी नहीं होती, सारी चीज़ें बहुत ध्यान से ही समझनी और सुननी है। जो चीज़ जिस लेवल की होगी वो मैं आपको पहले ही बता दूंगा। बाकी जो ये नोट्स है और ये सारी चीज़ें ये आपको मिल जाएंगी। एंड लास्टली जो हम प्रैक्टिस क्वेश्चन करेंगे वो भी मैं आपको जो पूरा चैप्टर कंप्लीट होने के बाद जो प्रैक्टिस क्वेश्चन है, जो CUET के प्रीवियस वाले क्वेश्चन है, वो भी कराऊंगा। चलो शुरू करते हैं। देखो सबसे पहला जो हमारा चैप्टर आ जाता है वो आ जाता है part of speech. Part of speech का मतलब क्या होता है? देखो जैसे अभी तक ऑन अराउंड चार मिनट की ये वीडियो हो गई है, इसमें मैंने इंट्रोडक्शन ही दिया है, वैसे ये इंट्रोडक्शन वीडियो थी, तो मैंने काफ़ी सारे सेंटेंसेस मतलब पैराग्राफ्स, मतलब मैंने बहुत चीज़ अभी बोली है। तो मैंने जो वर्ड भी बोला है वो कुछ ना कुछ यहाँ पर वैल्यू क्रिएट कर रहा है। जैसे मैं एक एग्जाम्पल लेके चलता हूँ, मेरे पास एक सेंटेंस आता है, जस्ट लाइक मेरे पास एक सेंटेंस आ गया, he is playing football in the park. ये आपका एक एग्जाम्पल आ गया, he is playing football in the park means वह अ, मतलब कि पार्क में फुटबॉल खेल रहा है। इसकी हिंदी में आपका ये मीनिंग आता है। तो यहाँ पर अगर आप हर एक वर्ड को चेक करोगे, जैसे सबसे पहले आता है क्या ही, फिर आपका आता है इज, फिर प्लेइंग, फिर फुटबॉल, फिर इन, फिर दा, फिर पार्क। मीन्स यहाँ पर पूरे सेंटेंस में डिफरेंट डिफरेंट वर्ड्स आते हैं। तो ये जो हर एक वर्ड होता है ना, ये कुछ ना कुछ वैल्यू ऐड कर रहा होता है एक सेंटेंस में। मींस इसी को हम बोलते हैं Part of Speech. मींस ये पूरी क्या हो गई, ये पूरी एक स्पीच हो गई, मतलब एक पूरा सेंटेंस बोला गया। इसमें ये डिफरेंट डिफरेंट जो ही हो गया, इज हो गया, प्लेइंग, फुटबॉल, इन, पार्क और दा, ये सारे जो सिंगल सिंगल वर्ड होते हैं ये क्या होते हैं, पार्ट होते हैं स्पीच का। और ये हमेशा कुछ ना कुछ वैल्यू ऐड कर रहे होते हैं। ये सिर्फ इसलिए ही सेंटेंस में नहीं होते कि वहां पर स्पेस ऑक्यूपाई करना है या फिर सेंटेंस को जो है सुंदर सा लगाना है, अच्छा सा अट्रैक्टिव सा दिखाना है, ये इसलिए नहीं होते। हर एक जो वर्ड लिखा रहता है सेंटेंस में वो कुछ ना कुछ मीनिंगफुल होता है और वो कुछ ना कुछ वहां पर वैल्यू ऐड कर रहा होता है। जैसे ही, ही क्या हो गया, ही का मतलब होता है वह, इज क्या हो गया, हमारी हेल्पिंग वर्ब हो गई, प्लेइंग क्या हो गया, ये मेन वर्ब हो गई, फुटबॉल क्या हो गया, मेरा एक ऑब्जेक्ट हो गया, इन और दा, इन आपका क्या हो गया, वो आपका मतलब कि पोजीशन शो कर रहा है, दा आपका क्या हो गया, आर्टिकल हो गया, और पार्क, पार्क मतलब कि आपका एक प्लेस, मतलब कि एक नाउन हो गया। पूरे सेंटेंस में कुछ ना कुछ आपका क्या जो वर्ड है वो कुछ ना कुछ मीनिंग आपका ऐड कर रहा होता है। ये आपकी सारी चीज़ें आती हैं। चलो स्टार्टिंग से शुरू करते हैं, बाकी मतलब कि जो चैप्टर वाइज है वो मैं आपको सीरीज में आगे कराता ही रहूंगा, ये तो बस हमारा एक इंट्रोडक्शन आता है। चलो सबसे पहले जो हमारी यहाँ पर चीज़ आती है वो आपका आ जाती है वर्ब। देखो Part of Speech में जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ होती है वो आपका होता है वर्ब। वर्ब का मतलब क्या होता है, वर्ड शोइंग एक्शन और स्टेट। मीन्स पूरे सेंटेंस में क्या काम हो रहा है या फिर क्या स्थिति है, स्थिति है उसको मतलब कि जो बताता है वर्ड वो होता है हमारा वर्ब। जैसे यहां पर क्या काम हो रहा था, he is playing He is playing football in the park means वो पार्क में क्या कर रहा है, वो फुटबॉल खेल रहा है, मतलब कि वो खेल रहा है। तो खेलना यहाँ पर क्या हो गया, वर्ब मीन्स काम हो गया। तो इसी को हम क्या बोलते हैं, वर्ब। वर्ब का मतलब क्या होता है, वो वर्ड जो आपको बताए कि सेंटेंस में क्या काम हो रहा है, या फिर जो सेंटेंस है या फिर जो आपका काम करने वाला है वो किस स्टेट में है, उसको हम बोलते हैं वर्ब। जैसे यहाँ पर सिंपल हो गया हमारी प्लेइंग। और जो आपकी वर्ब होती है वो बेसिकली दो टाइप्स की होती है, इनको बहुत ध्यान से समझना। वर्ब आपका क्या हो गया, एक आपका एक्शन और स्टेट को शो करने वाले वर्ड को बोलते हैं वर्ब। और वर्ब दो टाइप की होती है, सबसे पहले आती है मेन वर्ब और दूसरी आती है हेल्पिंग वर्ब। मेन वर्ब का मतलब होता है जो आपको बताएगी कि काम क्या हो रहा है, जैसे I am studying, he is playing, he is dancing, she is going. तो ये मतलब कि जाना, खाना, नाचना, ये जो मतलब वर्ड है, मतलब कि प्ले, ईट, ये जो वर्ड है, मतलब जिस वर्ड से आपको पता चल रहा है कि काम क्या हो रहा है, उसको हम क्या बोलते हैं, मेन वर्ब बोलते हैं। ऐसी आपका दूसरी आ जाती है हेल्पिंग वर्ब। हेल्पिंग वर्ब का मतलब क्या होता है, वो सेंटेंस में जो मेन वर्ब है उसको हेल्प करती है, मतलब उसको सपोर्ट करने में यूज होती है। इसका अपना भी एक मीनिंग होता है, मीन्स ये सेपरेटली भी यूज होती है। इसके दो टाइप होते हैं, सबसे पहले आता है प्राइमरी वर्ब और दूसरी आती है मोडाल्स। प्राइमरी वर्ब का मतलब क्या होता है, जैसे इज, एम, आर या फिर हमारा was, were, has, have, will, shall, ये सारे जो वर्ड्स होते हैं ये क्या होते हैं, हमारी प्राइमरी हेल्पिंग वर्ब्स होते हैं। जैसे यहाँ पर हमने प्लेइंग के साथ लगाया हुआ है इज, इसका भी एक अपना मीनिंग है, वो जब हम अपना वर्ब वाला चैप्टर करेंगे तब मैं आपको समझाऊंगा कि यहाँ पर इज ही क्यों लगा और इज का मीनिंग क्या आता है। बाकी प्राइमरी वर्ब्स, हेल्पिंग वर्ब्स क्या होती हैं, जो मेन वर्ब के साथ लगती है। फिर आपके आ जाते हैं मोडाल्स। मोडाल्स भी क्या होते हैं, मोडाल्स जैसे कुड, शुड, मे, माइट, ये सब क्या होते हैं आपके मोडाल्स होते हैं। ये भी सेंटेंस में आपके यूज होते हैं और ये भी as a helping verb sentence में यूज होते हैं। इस तरीके से आपका जो ये फर्स्ट जो आपका पार्ट आ जाता है स्पीच का, वो आ जाता है वर्ब। और वर्ब का मतलब क्या होता है कि आपका काम हो रहा है। चलो आगे चलते हैं, नेक्स्ट जो हमारी पार्ट आता है वो आपका आ जाता है नाउन। देखो नाउन्स का मतलब क्या होता है, ये तो आप I think class third fourth से पढ़ते आ रहे हैं। नाउन, नाउन मतलब कि किसी भी प्लेस, स्टेट, पर्सन, एनिमल का नेम को हम क्या बोलते हैं, नाउन बोलते हैं। मीन्स नेमिंग वर्ड, किसी भी चीज का इस दुनिया में या दुनिया से बाहर कहीं भी किसी भी चीज के नेम को हम क्या बोलते हैं, नाउन बोलते हैं। जैसे बॉय हो गया, डॉग हो गया, ग्राउंड हो गया, पार्क हो गया, या फिर किसी सिटी का नाम हो गया, दिल्ली हो गया, मुंबई हो गया, बेंगलोर हो गया, या फिर किसी कंट्री इंडिया, ऑस्ट्रेलिया, किसी भी कॉन्टिनेंट, एशिया, किसी चीज़ का नाम, या फिर किसी का पर्टिकुलर, जैसे मेरा नाम गौरव हो गया, आपका कुछ नाम हो गया, या यूट्यूब हो गया, मतलब किसी भी ऐप या किसी भी चीज़ के नेम को हम क्या बोलते हैं, नाउन बोलते हैं। और नाउन के बहुत सारे टाइप्स भी होते हैं, जब हम चैप्टर करेंगे तब समझेंगे, countable, uncountable, common noun, proper noun, different different types of जो नाउन्स होते हैं वो सब कुछ मैं आपको कराऊंगा। बिल्कुल ध्यान से सीरीज देखते जाओ, सारी चीज़ें आपकी कवर हो जाएंगी। फिर आपका आ जाता है प्रोनाउन। प्रोनाउन का मतलब क्या होता है, नाउन के प्लेस पर जो हम वर्ड यूज करते हैं उसको हम बोलते हैं प्रोनाउन। जैसे अगर मैं आपको कोई अगर स्पीच दे रहा हूं तो वहां पर अगर मेरे किसी पर्सन का नेम यूज करना है तो मैं बार बार, अगर उसका नाम बड़ा भी नहीं है छोटा भी कैसा भी उसका नाम है, तो सेंटेंस में अगर बार बार उनका जो नेम है वो यूज करूंगा तो मतलब मेरी जो स्पीच है वो इतनी ज़्यादा अट्रैक्टिव और इतनी ज़्यादा मतलब कि अ, मतलब कि अच्छी नहीं लगेगी। तो वहाँ पर हम नाउन की जगह क्या यूज़ करते हैं, हम अपना प्रोनाउन यूज़ करते हैं। प्रोनाउन का बेसिकली मतलब होता है हमारा एक ऐसा वर्ड जो कि नाउन को रिप्लेस कर दे। जैसे अगर मैं यूज़ करूँगा तो मेरे लिए, मतलब मेरा नाम गौरव हो गया, तो मैं अपनी जगह क्या यूज़ कर लूँगा, ही यूज़ कर लूँगा। जैसे बॉय के लिए ही यूज़ होता है, गर्ल्स के लिए she use होता है, और जो नॉन लिविंग थिंग्स हैं उसके लिए it use होता है। और जैसे वे हो गया तो दे हो गया, हर एक चीज़ का अपना मीनिंग होता है, वो मैं आपको बताऊंगा किस चीज़ का क्या मीनिंग होता है। तो नाउन, प्रोनाउन का आपका मतलब समझो कि जो नाउन के प्लेस पर जो आपका वर्ड यूज होगा उसको हम क्या बोलते हैं, प्रोनाउन बोलते हैं। नेक्स्ट आपका बहुत इंपॉर्टेंट चीज आती है, वो आपका आ जाता है एडजेक्टिव। एडजेक्टिव का मतलब क्या होता है, extra information of noun and pronoun. Means pronoun या फिर नाउन दोनों वैसे ऑलमोस्ट सेम ही चीज है, उनके बारे में अगर आपको कोई एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन बता रहा है कोई वर्ड, उसको हम बोलते हैं एडजेक्टिव। एडजेक्टिव। जैसे फॉर एग्जाम्पल मैंने यहाँ पर लिख दिया बॉय, ठीक है, बॉय आपका क्या हो गया, एक नाउन हो गया। अब मैं इसके सामने एक वर्ड लिखता हूँ, मैं यहाँ पर लिख देता हूँ टोल। तो आपको बॉय के बारे में एक एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन पता चलेगी। आपको ये तो पता है बॉय मतलब वो एक लड़का है, लेकिन वो कैसा लड़का है, वो एक टोल मतलब कि एक लंबा लड़का है। तो ये जो टोल हो गया, जस्ट अ सेकंड, ये आपका जो वर्ड हो गया टोल, ये आपका क्या हो गया, यही हो गया आपका एडजेक्टिव। मींस जिसने भी नाउन या फिर प्रोनाउन के बारे में एक एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन आपको दे दी, आपको उसके बारे में कुछ एक्स्ट्रा पता चल गया, आपको बॉय तो पता ही था, एक एक्स्ट्रा में चीज पता चलेगी कि वो टोल बॉय है, तो वही चीज आपकी क्या होती है, एडजेक्टिव होती है। इसी को हम सिंपल बोलते हैं एडजेक्टिव। बाकी जब चैप्टर करेंगे इसके बारे में और भी चीजें समझेंगे, इसके जो रूल्स हैं, जो कंसेप्ट हैं और जो टाइप्स हैं वो भी। नेक्स्ट आपकी चीज आती है एडवर्ब। एडवर्ब भी एडजेक्टिव जैसा होता है, बट ये किसकी एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन बताता है, ये वर्ब की, एडजेक्टिव की और एडवर्ब की, ये तीनों की एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन बताता है। जैसे, जैसे मैंने यहाँ पर एक, अ, सेंटेंस लिखा था, जैसे मैंने यहाँ पर लिखा था बॉय, ठीक है, बॉय क्या हो गया, नाउन हो गया, ठीक है, ये क्या है, एक नाउन हो गया। इसके सामने मैंने लिख दिया टोल, तो टोल क्या हो गया, बेसिकली मेरा एक एडजेक्टिव हो गया। मींस जिसने बॉय के बारे में एक एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन, नाउन या फिर प्रोनाउन के बारे में एक एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन बता दी। अगर मैं इसके सामने यहाँ पर लिख दूँ वेरी, तो यहाँ पर मेरे को क्या पता चल गया, वो एक बॉय था जो कि लंबा था, मतलब टोल था, बट वो बहुत ज़्यादा लंबा था। मीन्स यहाँ पर जो वेरी क्या हो गया, वो एक एडवर्ब हो गया। तो एडवर्ब मतलब क्या होता है, जो वर्ब या फिर एडजेक्टिव या फिर, अ, जो एडवर्ब है उन्हीं सब के बारे में क्या बताए, एक एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन आपको बता दे, तो उसको हम एडवर्ब बोलते हैं। बाकी जस्ट एग्जांपल के लिए आप अभी ये समझो, बाकी जब चैप्टर करेंगे तो आपकी और ज़्यादा क्लियर हो जाएगा। नेक्स्ट आपका जो टॉपिक, अ, पार्ट आता है स्पीच का, वो आ जाता है प्रेपोजिशन। प्रेपोजिशन देखो नाम से ही क्लियर है, अगर आप प्री हटा दो तो ये बन जाता है पोजीशन, और प्री का मतलब होता है पहले। तो मतलब बेसिकली इसका मतलब क्या होगा, ये हमेशा नाउन से क्या होगा, पहले होगा, मतलब बिफोर the noun. और ये क्या बताएगा, ये पोजीशन बताएगा नाउन की, मीन्स नाउन कहाँ पर प्लेस है सेंटेंस में, उसको, उसको कौन बताएगा, प्रेपोजिशन बताएगा। और ये रूल याद रखना कि प्रेपोजिशन हमेशा नाउन से पहले ही यूज होगा। प्रेपोजिशन का मतलब क्या होगा, जो नाउन की क्या बताए, पोजीशन बताए इन the sentence, वो हमारा क्या होता है, प्रेपोजिशन होता है। जैसे नेक्स्ट हमारी चीज़ आ जाती है कंजक्शन। कंजक्शन का मतलब होता है जो, अ, कनेक्टिंग वर्ड्स होते हैं। जैसे हमारे पास दो, मान लो दो वर्ड हैं, जैसे, अ, मतलब दो नेम है, जैसे राम एंड, मतलब वैसे वाला एंड, ये हो गया एंड श्याम, ठीक है, सबसे ज़्यादा कॉमन वर्ड यही यूज़ होता है सेंटेंस में एग्जांपल के लिए। तो राम एंड श्याम, तो ये एंड क्या होगा, इसने ये दो जो वर्ड थे इनको क्या कर दिया, आपस में कनेक्ट कर दिया। तो दो वर्ड, दो सेंटेंस या फिर दो पैराग्राफ, इन चीज़ों को, इन सभी चीज़ों को जो कनेक्ट करता है वर्ड, उसको हम बोलते हैं कंजक्शन। जैसे एंड हो गया या फिर अदरवाइज हो गया, मतलब because हो गया, ये ऐसे वर्ड जो दो सेंटेंस या दो वर्ड को आपस में कनेक्ट कर दे उसको हम क्या बोलते हैं, कंजक्शन बोलते हैं। नेक्स्ट आपका आता है लास्ट आर्टिकल्स। आर्टिकल्स तो आप बचपन से पढ़ते आ रहे हो, ए एन the, और सिंपली अगर आप अपनी, अ, लैंग्वेज में समझो तो ए सिंगल वाले के साथ लग जाता है, जो कॉन्सोनेंट्स होते हैं वो, एन मतलब जो वोवल्स के साथ लगता है, और दा मतलब कि जो सिंगुलर चीज़ें होती हैं उनके साथ या फिर जो फेमस चीज़ें होती हैं उनके साथ लगता है। बेसिक यही चीज़ आती है, बट इससे भी आगे के जो रूल्स हैं वो होते हैं, जिन जो एग्जामिनेशन में क्वेश्चन आते हैं जिस लेवल से, जिस कंसेप्ट से, वो मैं आपको बताने वाला हूँ। तो, अ, आर्टिकल्स क्या होता है, आर्टिकल्स बेसिकली होता है ए एन the, जो कि मतलब कि नाउन्स और जो भी वर्ड्स होते हैं उनसे पहले हमारे लगाए जाते हैं। तो ये सब आपके क्या होते हैं, ये सब होते हैं आपके Part of Speech. अगर आप इस सेंटेंस को देखो, इस सेंटेंस को अगर आप समझोगे तो यहाँ पर आपका देखो ही, ही क्या हो गया, मतलब ही वह, वह मतलब कि नाउन, किसी के पर्सन के बारे में बात हो रही है। इज, is मतलब क्या हो गया, एक हेल्पिंग वर्ब हो गया। प्लेइंग, प्लेइंग मतलब कुछ काम हो रहा है तो वो क्या होगी, वर्ब हो गई। फुटबॉल, फुटबॉल मतलब कुछ, अ, चीज़ है तो मतलब वो होता है ऑब्जेक्ट। इन, इन मतलब देखो इन एक पोजिशन बता रहा है तो वो क्या हो गया, प्रेपोजिशन। और दा आपका क्या हो गया, आर्टिकल। और पार्क एक जगह है, जगह का नाम है तो वो क्या हो गया, नाउन। अब आप इस सेंटेंस को देख के बता सकते हो कि इसमें कौन सा वर्ड क्या मीनिंग आपका बता रहा है। वैसे ज़्यादा येलो येलो हो गया, इसको थोड़ा हम कम कर देते हैं। हाँ जी, ये ला, तो आपका ये वर्ड क्या हो गया, अ, मतलब कि he is playing in the, uh, park. अब आपको जो, जब भी आप कोई सेंटेंस पढ़ोगे, अब आप, मैं आपको ये होमवर्क देता हूँ, आप कोई भी बुक आपके पास है उसमें से जो भी सेंटेंस है, जो भी आप रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन पढ़ोगे, उसमें आप हर एक वर्ड को आप पता लगाना कि ये नाउन है, प्रोनाउन है, एडजेक्टिव है, एडवर्ब है, अ, प्रेपोजिशन है, कंजक्शन है या फिर आर्टिकल है। इन्हीं छः से सात चीज़ों में वो कुछ ना कुछ होगा। बाकी डिफ-, इससे अलग कोई आपका कुछ भी सेंटेंस में वर्ड नहीं होता। बाकी अगर होता है तो उसका मीनिंग अलग होता है, वो मैं आपको आगे जब सीरीज चलेगी, जब चैप्टर आएगा, वो मैं आपको वहां पर बताऊंगा। बाकी इनसे बाहर अगर सेंटेंस में कोई वर्ड है तो या तो वो मीनिंगलेस है या फिर उसका कुछ और मीनिंग आता है। ये सभी मतलब कि पार्ट क्या होते हैं, स्पीच के पार्ट होते हैं। हाँ, बाकी हमारा नेक्स्ट चैप्टर आएगा सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट, जो कि हम वीडियो के जो सेकंड पार्ट आएगा, मतलब इस सीरीज की जो सेकंड वीडियो आएगी उसमें करेंगे। ऐसे दस से पंद्रह मिनट में, अ, मैक्स टू मैक्स पच्चीस मिनट में हम हर एक चैप्टर को अच्छे से कंप्लीट कर लेंगे। फिर, अ, ये चैप्टर कंप्लीट होने के बाद मैं आपके कराऊंगा जो प्रैक्टिस क्वेश्चंस होते हैं वो। तो होप करता हूँ ये चैप्टर आपको मतलब जो Part of Speech है अच्छे से समझ में आ गया होगा। बाकी अगर आपका कोई डाउट आता है आप उसको कमेंट बॉक्स में लिख सकते हो। बाकी CUET UG की PREPARATION STRATEGY video जो है वो मैंने चैनल पर पहले से अपलोड कर रखी है। बाकी फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ की रिवीजन वीडियोस भी चैनल पर अपलोड है for class twelve, eleven, ten, twelfth and CUET UG आपको यहाँ पर सब कुछ मिल जाएगा। भाई की इंग्लिश की सीरीज हमारी ये स्टार्ट हो गई, यहाँ पर आपको जब सब कुछ मैं आपको कराऊंगा, मतलब ए टू जेड सारा जो इंग्लिश का पोर्शन है वो मैं आपको यहाँ पर कराने वाला हूँ। तो इसके लिए चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ऑन कर लेना और रोज प्रैक्टिस क्वेश्चन करने के लिए Instagram पर जरूर कनेक्ट हो जाना, वहाँ पर मैं रोज आपको प्रैक्टिस क्वेश्चन कराता रहता हूँ। सो ये सब कुछ आपका आ जाता है related to this video. Hope करता हूँ ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगी होगी। ये एक सिंपल इंट्रोडक्शन वीडियो थी, इसमें हमने थोड़ा पढ़ाई कम की है, थोड़ा समझा ज़्यादा है, बाकी वीडियो के मतलब सीरीज के बीच बीच में आपको सारी चीज़ें समझाता रहूँगा। सो मिलते हैं अपनी नेक्स्ट किसी हेल्पफुल वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू।